Exercise four point two अपना कंप्लीट हो चुका है और एक्सरसाइज फोर पॉइंट टू का और पिछले सारे एक्सरसाइज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कोई भी क्वेश्चन आप देखना चाहते हो तो वो जाके आप देख सकते हो। और अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा ईमेल आईडी मिल जाएगा, आप मेरे को ईमेल करके अपने डाउट्स को पूछ सकते हो। अगर आपको ईमेल करना नहीं आता है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हो, मैंने एक वीडियो बना रखा है कि ईमेल कैसे करते हैं, ईमेल आईडी क्या होता है, ईमेल कैसे क्रिएट किया जाता है, कंप्लीट एक ट्यूटोरियल मैंने उस पर बना रखा है, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उसको देख के ईमेल करना सीख सकते हो और ईमेल सीखने के बाद आप अपने डाउट्स को पूछने के लिए मेरे को ईमेल कर सकते हो। आप अपने क्वेश्चंस को एक पेपर में लिख लीजिए, उसका फोटो खींच लीजिए और मेरे को मेल कर दीजिए जो भी आपका डाउट है, तो मैं उसके लिए आपके लिए वीडियो बना दूंगा। और अगर आपको फिर भी समझ में ना आए तो आप मेरे को मेल के दोबारा मेल कर लेना, तो मैं आपको व्हाट्सएप नंबर भी दे दूंगा, तो आप मेरे से व्हाट्सएप में भी मैसेज करके वीडियो कॉल करके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हो। तो आज अपन स्टार्ट करने वाले हैं एक्सरसाइज फोर पॉइंट थ्री। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा जिसको आपको ध्यान में रखना है। इन पॉइंट्स को अगर आप याद रखोगे तो एक्सरसाइज अगला जो एक्सरसाइज है एक्सरसाइज फोर पॉइंट थ्री, उसके सारे क्वेश्चंस को आप बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हो। कुछ नहीं, आपको सिर्फ डायग्राम कंस्ट्रक्ट करना है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो को यहाँ पर जो हम लोग को डायग्राम कंस्ट्रक्ट करना है क्वाड्रिलेटरल ही कंस्ट्रक्ट करना है। तो वो क्वाड्रिलेटरल कैसा होगा कि एक कंडीशन देगा कि when two adjacent sides and three angles are given, यानी कि एक क्वाड्रिलेटरल के दो एडजेसेंट साइड्स का मेजरमेंट दिया रहेगा और उसके उस क्वाड्रिलेटरल के तीन एंगल का मेजरमेंट दिया हुआ होगा और उस क्वाड्रिलेटरल को हमको कंस्ट्रक्ट करना है। तो ये जो क्वाड्रिलेटरल हम कंस्ट्रक्ट करेंगे, यहाँ पर जो एंगल्स दिया हुआ है, इस एंगल को ड्रॉ करने के लिए हम लोग को प्रोटेक्टर का यूज नहीं करना है, बिना प्रोटेक्टर के डायग्राम को हम लोग को ड्रॉ करना है, यानी कि एंगल्स को बनाना है। तो बिना प्रोटेक्टर के किसी एंगल को कैसे ड्रॉ किया जाता है, इसके लिए मैं पिछला एक वीडियो बनाया था, इसके जो पहले वाला वीडियो है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि बिना प्रोटेक्टर के कोई भी एंगल्स, ठीक है, वो आप कैसे ड्रॉ कर सकते हो। वो फिफ्टीन के मल्टीपल्स में है, वो जो एंगल्स है fifteen degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree, मतलब फिफ्टीन के टेबल में जितने भी आ, आ, उसके मल्टीपल्स आते हैं उसका एंगल आप कैसे ड्रॉ कर सकते हो बिना प्रोटेक्टर के, उसके लिए एक वीडियो में बना चुका हूँ, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये वीडियो देखने से पहले आप वो वीडियो जरूर देख लेना। अगर आपको एंगल बनाना आता है बिना प्रोटेक्टर के, सिर्फ राउंडर से और पेंसिल स्केल से, पेंसिल से, तो वो वीडियो आप स्किप कर सकते हो। लेकिन अगर नहीं आता तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लेना, उसके बिना ये एंगल्स, ये जो एक्सरसाइज है ये आप सॉल्व आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कोई ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसके दो साइड्स एडजेसेंट साइड्स, ठीक है, एडजेसेंट साइड्स क्या होता है, एक के बाद एक जो लगा हुआ हो, ठीक है, दो एडजेसेंट साइड्स का मेजरमेंट दिया है और तीन एंगल्स का मेजरमेंट दिया हुआ है, तो उसको कैसे अपन कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। एक एग्जांपल लेते हैं, आपके टेक्स्ट बुक से ही ले लेते हैं। एक क्वाड्रिलेटरल है, उसका नाम है एम I S T.
अब इस एम I S T में एम आई का मेजरमेंट दिया हुआ है three point five centimetre, I S का मेजरमेंट दिया हुआ है six point five centimetre, angle M का मेजरमेंट दिया हुआ है सेवेंटी फाइव डिग्री, एंगल आई का मेजरमेंट दिया हुआ है वन हंड्रेड फाइव डिग्री और तीसरा एंगल है एंगल एस का मेजरमेंट दिया है वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री। तो देखो यहाँ पर दो साइड्स हम लोग को मिल रहा है, ये दो साइड्स और ये तीन एंगल्स, इन सबको लेके क्वाड्रिलेटरल हम लोग को कंस्ट्रक्ट करना है। तो सबसे पहले तो एक काम करते हैं, एक रफ डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं। क्वाड्रिलेटरल चाहे अपना कैसा भी बने, एक रफ डायग्राम अपन ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, कैसे भी आप ड्रॉ कर सकते हो, आप सिंपल एक ऐसे ही ड्रॉ कर लो। ठीक, ये भी क्वाड्रिलेटरल है। तो ये तो रफ रफ डायग्राम है, ज़रूरी नहीं है कि इस मेजरमेंट के हिसाब से है। तो इसको अपन नाम दे देते हैं, नाम आएगा एम I S T. यहाँ से स्टार्ट कर लेता हूँ मैं, एम I S T. यहाँ पर मेजरमेंट दिया हुआ है, एम आई का मेजरमेंट है थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और I S का मेजरमेंट यानी कि ये वाला साइड है इसका सिक्स पॉइंट फाइव। तो देखो एडजेसेंट साइड्स किसको बोलते हैं, जो साइड्स आपस में एक दूसरे के लगे हुए हैं। ये वाला साइड और ये वाला साइड एडजेसेंट साइड्स है, ये वाला साइड और ये वाला साइड भी एडजेसेंट साइड्स है। तो ये वाला साइड्स और ये वाला साइड्स एडजेसेंट साइड्स नहीं है, क्योंकि ये दोनों आपस में जुड़े नहीं है। ठीक है, एक मतलब एक के बाद एक नहीं है, जुड़े हुए हैं लेकिन एक के बाद एक नहीं है। इसके जस्ट बाद ये वाला साइड भी है और इसके जस्ट पहले ये वाला साइड है। तो इसको, इन दोनों को एडजेसेंट साइड्स बोल सकते हैं या इन दोनों को एडजेसेंट साइड्स बोल सकते हैं। अगर ऊपर लोगे तो ये दोनों को एडजेसेंट साइड्स बोल सकते हैं और ये दोनों को एडजेसेंट साइड्स <clears throat> बोल सकते हैं। ठीक है, तो ऐसी एडजेसेंट साइड्स आपको फाइंड आउट कर लेना है। आपको बहुत इजी रहेगा, जब आप एक रफ डायग्राम बनाओगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ देखो मेजरमेंट किसका दिया हुआ है, एंगल सेवेंटी फाइव, एंगल एम जो है सेवेंटी फाइव डिग्री का दिया हुआ है, एंगल I one hundred five degree का दिया हुआ है, एंगल एस एक सौ बीस डिग्री का दिया हुआ है। ठीक है, एंगल एम आई एस तीनों का मेजरमेंट दिया हुआ है। तो अब ये एंगल्स को कैसे ड्रॉ करेंगे अपन, ठीक है, इस क्वाड्रिलेटरल को ड्रॉ करने के लिए क्या क्या स्टेप्स लेना पड़ेगा। याद रखो स्टेप्स भी आपको साथ में लिखते जाना है, तो वो चीज़ मैं आपको एक्सरसाइज में बताऊंगा, यहाँ सिर्फ आपको एक प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि कैसे आपको ड्रॉ करना है, कोई भी कैसे आपको कंस्ट्रक्ट करना है कोई भी क्वाड्रिलेटरल को। तो बेस ले लेते हैं, देखो थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का जो एम आई है, ठीक है, ये हो गया एम आई। आप अपने अकॉर्डिंग किसी को भी बेस ले सकते हो इन दोनों में से, क्योंकि इन्हीं दोनों साइड्स का मेजरमेंट पता है। ठीक है, तो मैं ये बोलूंगा कि आप जो भी लोगे उसके अकॉर्डिंग आपका डायग्राम बनेगा। ठीक है, आप कुछ भी ले सकते हो। एम आई को बेस ले लेते हैं, तो ये है थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का, ये है एम और ये है आई। अब आप देखो आई से S six point five centimetre का, यहाँ कहीं एस है वो सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का है, लेकिन वो कैसे जाएगा, स्ट्रेट है, राइट साइड जाएगा, लेफ्ट साइड जाएगा, ये कैसे पता चलेगा, इसके एंगल से, ठीक है। तो यहाँ देखो एम का भी मेजरमेंट दिया हुआ है, सेवेंटी फाइव डिग्री का है एम, और जो आई है वन हंड्रेड फाइव डिग्री का है। ये सिर्फ रफ डायग्राम है, ठीक है, ऐसा डायग्राम नहीं बनेगा, अपना डायग्राम कुछ अलग बनेगा। कैसे बनेगा देखते हैं। तो यहाँ वन सेवेंटी फाइव डिग्री का मेजरमेंट है, तो एंगल एम से हम लोग को एक सेवेंटी फाइव डिग्री का मेजरमेंट का एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करना पड़ेगा, ठीक है, या एक रे ड्रॉ करना पड़ेगा। कैसे करेंगे, ठीक है, सेवेंटी फाइव डिग्री ड्रॉ करने के लिए आपको क्या करना है, राउंडर में पेंसिल को फंसा लो, कोई भी एक छोटा सा मेजरमेंट ले लो और एम में नीडल को प्लेस करके यहाँ पर एक आर्क, ऐसा कंप्लीट आर्क ड्रॉ कर लो। ये ऐसा आर्क, ये ऐसा आर्क होना चाहिए जो एम आई को यहाँ पर टच करे, ठीक है। जिस मेजरमेंट से आप इस आर्क को ड्रॉ कर रहे हो, ठीक है, वो रेडियस आपको, वो मेजरमेंट आपको सेफ रखना है इस पॉइंट पे जहां पर एम आई को ये आर्क टच कर रहा है, उस पॉइंट पे प्लेस करके यहाँ पर एक आर्क पहले ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर एक आर्क ड्रॉ हो गया सपोज, फिर उसी मेजरमेंट से यहाँ पर आपको नीडल प्लेस करना है और एक आर्क यहाँ पर ड्रॉ करना है, ठीक है, ऐसा। तो ये जो दो पॉइंट्स हैं, ठीक है, ये दो पॉइंट्स देखो, ये जो बड़ा वाला आर्क बना है ये एक सौ अस्सी डिग्री का है। कैसे कि अगर सपोज इस लाइन को अपन ऐसा एक्सटेंड कर देते हैं तो यहाँ पर अगर आप प्रोटेक्टर रखोगे और इस इस लाइन को मेजरमेंट करोगे, इस लाइन को मेजर करोगे तो एक सौ अस्सी डिग्री का होगा, क्योंकि कोई भी स्ट्रेट लाइन एक सौ अस्सी डिग्री का मेजरमेंट का होता है। तो अब देखो ये जो एक सौ अस्सी डिग्री का आर्क है ये तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड हो चुका है। ये पहला आर्क, ये दूसरा आर्क और ये तीसरा आर्क, ठीक है। एक आर्क को तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लिए। तो अगर एक सौ अस्सी को तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड किया जाए, एक सौ अस्सी डिवाइडेड बाय थ्री किया जाए, तो ये थ्री वन ज़ा थ्री, ये हो गया थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री जीरो ज़ा जीरो, सिक्सटी डिग्री। यानी कि अगर यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करेंगे इस इंटरसेक्टिंग पॉइंट को क्रॉस करते हुए, तो ये वाला जो एंगल बनेगा वो सिक्सटी डिग्री का होगा। और इस एंगल को यहाँ से यहाँ तक अगर मेजर करेंगे तो वो भी सिक्सटी डिग्री होगा, और यहाँ से यहाँ अगर मेजर करेंगे तो वो भी सिक्सटी डिग्री का होगा, ठीक है। इसको मैं रब कर देता हूँ, इसकी जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको समझाने के लिए था। अब देखो हमको पता है कि ये सिक्सटी डिग्री का है और ये भी यहाँ से सिक्सटी डिग्री है, तो sixty plus sixty one hundred twenty degree हो गया, ठीक है। तो अब देखो फिफ्टीन का टेबल आपको आना चाहिए, अगर फिफ्टीन का टेबल आता है तो आप इसको सॉल्व कर सकते हो। फिफ्टीन का टेबल क्या होता है, फिफ्टीन वन ज़ा fifteen, thirty, forty five, fifteen three ज़ा फोर्टी फाइव, फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी, फिर सेवेंटी फाइव, फिर ninety, one hundred five, one hundred twenty, one hundred thirty five और एक सौ पचास, उसके आगे बढ़ेंगे तो एक सौ पैंसठ और फिर एक सौ अस्सी, ठीक है। ये टेबल मैं क्यों बता रहा हूँ ये भी आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देखो एक सौ बीस डिग्री का मेजरमेंट यहाँ जा रहा है, साठ डिग्री का मेजरमेंट यहाँ जा रहा है। अगर हम लोगों को पहले यहाँ पर जो है पचहत्तर डिग्री का मेजरमेंट बनाना है तो पचहत्तर अगर आप देखोगे तो पचहत्तर जो है साठ डिग्री और नब्बे डिग्री के बीच में आता है, ठीक है। पंद्रह के टेबल में पचहत्तर साठ और नब्बे के बीच में आता है। तो अगर यहाँ साठ डिग्री का मेजरमेंट हमको पता है, नब्बे डिग्री अगर हम बना लेंगे तो इन दोनों के बीच का यानी कि साठ और नब्बे के बीच का जो एंगल होगा वो पचहत्तर डिग्री का होगा। कैसे करेंगे देखते हैं, ठीक है। ये पैंसठ आपको पता है, ये सॉरी ये साठ डिग्री आपको पता है। एक राउंडर में जो जिस मेजरमेंट से आप इसको बना रहे थे उसी मेजरमेंट से ही चलेगा। यहाँ पर आपको एक नीडल प्लेस करना है आपके कंपास का, ऊपर में एक आर्क ड्रॉ करना है, यहाँ एक ऐसा आर्क ड्रॉ हो गया, ठीक। सेम मेजरमेंट से यहाँ पर प्लेस करना है आपको नीडल को और यहाँ एक आर्क ऐसे आपको ड्रॉ करना है। ये सब चीज़ आप पिछले क्लास में भी पढ़ चुके हो कि नब्बे डिग्री का मेजरमेंट कैसे बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि ये इंटरसेक्शन पॉइंट है तो यहाँ से आपको एक डॉटेड लाइन बनाना है, ठीक है। ये डॉटेड लाइन क्यों बनाना है ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। आपको यहाँ पर एक डॉटेड लाइन बना देना है। तो ये वाला जो एंगल है अब ये नब्बे डिग्री का एंगल बन गया, ठीक है। ये एक नब्बे डिग्री का एंगल बन चुका है। तो देखो पचहत्तर डिग्री एंगल एम जो है पचहत्तर डिग्री का है, पचहत्तर डिग्री जो है साठ और नब्बे के बीच में है। ये एंगल जो जाएगा ये साठ डिग्री का जाएगा, ये एंगल जो बन रहा है नब्बे डिग्री का बन रहा है। तो इन दोनों के बीच का एक एंगल निकलेगा जो पचहत्तर डिग्री होगा। वो कैसे फाइंड आउट करेंगे आप, आ, उसमें पेंसिल फंसा के कोई भी एक मेजरमेंट ले लो, या ये जो मेजरमेंट था इसी मेजरमेंट को रखे रहने दो। इस पॉइंट पे जो साठ डिग्री वाला इंटरसेक्टिंग पॉइंट है यहाँ पर नीडल प्लेस करना है आपको और यहाँ एक आर्क ऐसे ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। ये आर्क ऐसे ड्रॉ हो गया। उसके बाद उसी मेजरमेंट से नब्बे डिग्री के इंटरसेक्टिंग पॉइंट पे नीडल को रख के इस आर्क को कट करना है। ये आर्क आप ऐसे कट कर लो तो यहाँ से जो एंगल निकलेगा, ठीक है, ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट से टच करते हुए इसको आप ऐसे एक्सटेंड कर दो। देखो मैं व्हाइट बोर्ड में बना रहा हूँ, बिना किसी मेजरमेंट के बना रहा हूँ, तो स्ट्रेट नहीं बन सकता। आप कॉपी में पेन से पेंसिल से बनाओगे, राउंडर से प्रॉपर मेजरमेंट के साथ, तो प्रॉपर मेजरमेंट आएगा। तो ये जो एंगल है ये अब पचहत्तर डिग्री का हो गया, ठीक है। तो ये वाला एंगल पचहत्तर डिग्री का है। तो इस लाइन में कहीं पर टी मिलेगा हमको, लेकिन वो टी कहां पर है अभी नहीं पता अपने को, ठीक है। अब क्या करना है, ये जो एंगल आई है इसका मेजरमेंट दिया है एक सौ पाँच डिग्री, तो एक सौ पाँच डिग्री यहां पर हमको बनाना है इस आई पॉइंट पे। आप देखो सौ जो पाँच है ये नब्बे और एक सौ बीस के बीच में आता है पंद्रह के टेबल में, ठीक है। एक सौ पाँच नब्बे और एक सौ बीस के बीच में आता है। इसका मतलब पहले हम लोग को यहाँ पर नब्बे डिग्री का एक ऐसे ही बनाना पड़ेगा, एक सौ बीस डिग्री का बनाना पड़ेगा, उन दोनों के बीच का एंगल फाइंड आउट करेंगे, वो एक सौ पाँच डिग्री का होगा। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले आपको इसी जैसे इसको आप ड्रॉ किए हो वैसे ही एक कोई मेजरमेंट ले लेना है छोटा सा, आई पे नीडल को प्लेस करना है राउंडर का, एक आर्क ऐसे ड्रॉ कर लेना है। सपोज ये आर्क ऐसे ड्रॉ हो गया।
अब इस आर्क को ड्रॉ करने के बाद ये जो कंप्लीट आर्क है एक सौ अस्सी डिग्री का है, सेम प्रोसेस है, ठीक है। ये जो चीज़ आपको मैं यहाँ बता चुका हूँ वही चीज़ यहाँ पर करना है। एक सौ अस्सी डिग्री का है, उसका जो जो भी आप मेजरमेंट से इस आर्क को ड्रॉ किए हो उसमें यहाँ पर आपको पहले नीडल प्लेस करना है इस पॉइंट पे, एक आर्क आपको पहले यहाँ ड्रॉ करना है, फिर यहाँ पर नीडल को प्लेस करना है और एक आर्क आपको यहाँ पर ड्रॉ कर लेना है। तो अब ये वाला जो पॉइंट है ये साठ डिग्री का हो गया और ये वाला जो पॉइंट है ये एक सौ बीस डिग्री का हो गया। आपको ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है लाइन, ये आपको पता है बस। ये एक सौ बीस डिग्री का इंटरसेक्टिंग पॉइंट है, ये साठ डिग्री का इंटरसेक्टिंग पॉइंट है। अब इन दोनों के बीच में एक नब्बे डिग्री का मेजरमेंट आप बना सकते हो, क्योंकि एक सौ पाँच जो है नब्बे और एक सौ बीस के बीच में है, ठीक है। तो एक सौ बीस ये है, नब्बे मिल जाएगा तो उन दोनों के बीच का एंगल फाइंड आउट कर लेंगे, एक सौ पाँच डिग्री हो जाएगा। तो नब्बे डिग्री कैसे बनाएंगे, एक मेजरमेंट आप ले लो या इसी मेजरमेंट से भी चल जाएगा जो मेजरमेंट अभी तक आपका चल रहा है। यहाँ पर यहाँ पर आपको नीडल प्लेस करना है और यहाँ एक आर्क को ड्रॉ करना है। ये आर्क ऐसा सपोज ड्रॉ हो गया। उसके बाद सेम मेजरमेंट से यहाँ पर आपको नीडल प्लेस करना है इस पॉइंट पे और इस आर्क को कट करना है, तो ये आर्क ऐसे कट हो गया, ठीक है। इस पॉइंट को आप डॉटेड लाइन से यहाँ से ऐसे एक्सटेंड कर दो, ठीक है। ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट जो है यहाँ पर ये नब्बे डिग्री है, ये वाला एंगल जो है ये पॉइंट ये नब्बे डिग्री का है, ठीक है। अब एक सौ पाँच डिग्री जो है नब्बे डिग्री और एक सौ बीस डिग्री के बीच में आ रहा है, तो इसका मतलब ये एक सौ बीस है, ये नब्बे है, इन दोनों के बीच में जो लाइन निकलेगा वो एक सौ पाँच डिग्री का होगा। तो कोई भी एक मेजरमेंट रख लो और यहाँ पर एक आर्क पहले इसमें नीडल को प्लेस करो राउंडर का, यहाँ पर एक ऐसा आर्क ड्रॉ कर लो, फिर उसके बाद सेम मेजरमेंट से यहाँ पर आपका नीडल को प्लेस कर लो इस पॉइंट पे और इस आर्क को ऐसे कट कर लो। उसके बाद यहाँ से एक लाइन आप इस जो आर्क का इंटरसेक्ट हो रहा है वहां से एक लाइन ड्रॉ कर दो, तो ये वाला जो एंगल बनेगा, अब ये जो बड़ा वाला एंगल है एक सौ पाँच डिग्री का है। तो देखो यहाँ पर ये जो डॉटेड लाइन है, ये डॉटेड लाइन ये बताएगा कि ये नब्बे डिग्री का मेजरमेंट है। हम लोगों को एक्चुअली जो बनाना था एक सौ पाँच डिग्री का मेजरमेंट बनाना है, इसलिए इसको नब्बे डिग्री को डॉटेड लाइन से बनाते हैं और जो एक्चुअल हमारा जो मेजरमेंट है, जो एक्चुअल लाइन ड्रॉ करना है उसको डार्क लाइन से आप बना सकते हो। अब आप देखो आई से लेकर एस तक छह पॉइंट पाँच सेंटीमीटर का मेजरमेंट दिया हुआ है, तो यहां पर आई है, आप कंपास में पेंसिल को फंसा के छह पॉइंट पाँच सेंटीमीटर का मेजर कर लो। With I as a center and radius six point five meter, make an arc. अच्छा सपोज इसको नाम दे देते हैं, ये वाला आर्क एक्स है, ये वाई है। Make an arc on I Y, यहाँ पर एक कट कर लो, यहाँ पर सपोज ये कट हो गया, ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट हो गया, इसका जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है इसका नाम हो जाएगा एस, ठीक। अब देखो ये तीन साइड ड्रॉ हो गया है, हमको फाइंड आउट करना है टी। इस लाइन सेगमेंट में कहीं पर टी आएगा या फिर ये रे है, ठीक है, इस रे में कहीं पर एक टी आएगा। तो वो टी कैसे फाइंड आउट होगा? एस जो एंगल है, एस एंगल का मेजरमेंट दिया हुआ है एक सौ बीस डिग्री, तो एक सौ बीस डिग्री तो बहुत इजीली बना सकते हैं अपन। कैसे करेंगे? अब आपको करना क्या है, यहाँ पर नीडल को प्लेस करना है सेम इसी तरह, ठीक है, जैसे यहाँ पर साठ डिग्री और एक सौ बीस डिग्री फाइंड आउट किए, यहाँ पर भी साठ डिग्री और यहाँ पर भी साठ डिग्री और एक सौ बीस डिग्री फाइंड आउट कर सकते हैं। कोई भी मेजरमेंट आप ले लो, नीडल को इस इंटरसेक्टिंग पॉइंट पे जिसका अपना अपन नाम दिए एस, यहाँ पर प्लेस करो और एक आर्क, बड़ा आर्क यहाँ से ऐसे ड्रॉ कर लो। ये ड्रॉ हो गया। जो मेजरमेंट से जिस मेजरमेंट से इस आर्क को ड्रॉ किया हो उसी मेजरमेंट को यहाँ पर रख लो, इस पॉइंट पे एक ऐसे आर्क यहाँ पर ड्रॉ कर लो। ये पहला बन गया सिक्सटी डिग्री का, फिर इसी पॉइंट पे रख लो और यहाँ बना लो, ये हो गया वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री का, ठीक है। ऊपर स्पेस नहीं है, यहाँ पर ऐसा कहीं बनेगा, मैं आपको ऐसे ही दिखा रहा हूँ, आप बना लेना। यहाँ पर सिक्सटी डिग्री का बन गया, यहाँ पर वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री का बन गया। अब क्या होगा, ठीक है, अब आपको पता है ये वाला जो एंगल एंगल एस है वो वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री का है, तो आपको कुछ नहीं करना है, ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है यहाँ पर दिख रहा है आपको, वो एस से आपको एक्सटेंड कर देना है, ऐसे ये एक्सटेंड हो गया, ठीक है। अगर दोनों मिल नहीं रहे हैं, मीट नहीं हो रहे हैं, तो आप इस लाइन को भी ऐसे एक्सटेंड कर दो। तो ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होगा, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है टी, ठीक। अब अपना डायग्राम कंप्लीट हो चुका है जिसका नाम एम I S T, ये एक क्वाड्रिलेटरल है जिसमें आपको तीन एंगल का मेजरमेंट दिया था। ये एंगल है पचहत्तर डिग्री का, ये वाला बड़ा एंगल एक सौ पाँच डिग्री का, और ये वाला जो एंगल अभी फाइंड आउट किया ये एक सौ बीस डिग्री का है, ठीक है। इसलिए आपको कभी भी परपेंडिकुलर लाइन यहाँ पर अगर ड्रॉ करने की जरूरत पड़ी तो आप उसको डॉटेड लाइन से बनाना, ताकि जो आपका एक्चुअल लेंथ है, आपका जो एक्चुअल मेजरमेंट वाला लाइन सेगमेंट है, वो आपको वो क्लियरली समझ में आए, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है आप कि इसको ड्रॉ करो, लेकिन इसको ड्रॉ करोगे तभी आपका जो बाकी एंगल्स है उसको आप फाइंड आउट कर सकते हो। तो ये जो परपेंडिकुलर वाला लाइन है, यानी नब्बे डिग्री मेजरमेंट वाला जो लाइन है, इसको आप हमेशा डॉटेड लाइन से ही बनाया करो, ठीक है। तो इन पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना है कि एंगल को कैसे मेजर करना है, तीन एंगल अगर दिया हुआ है तो कैसे कैसे उसको ड्रॉ करना है। ये फिफ्टीन का टेबल आप उसको बेस ले सकते हो और इसको बेस में रखने के बाद में आप एंगल को ड्रॉ कर सकते हो। एंगल को ड्रॉ करके आपको पॉइंट ऑफ कहाँ कहाँ इंटरसेक्टिंग पॉइंट है और किस किस को क्या क्या नाम देना है, ये अपन को ध्यान में रखना है। इन पॉइंट्स को अब अगर आप ध्यान में रखते हो तो एक्सरसाइज फोर पॉइंट थ्री के सारे क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सकते हो। और ये जो एंगल बनाने का जो मैं आपको बता रहा हूँ कंपास के साथ में कि एंगल्स कैसे बनाते हैं, इसका डिटेल वीडियो मैं अलग से बना चुका हूँ। इसके पहले वाला वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उस वीडियो को भी देख लो। तो ये जो जितना भी एंगल आपको अपन को यहाँ पर ड्रॉ करना है वो सब चीज़ आपके लिए बहुत ईजी रहेगा, ठीक है। तो इन पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना है। इसके साथ हम नेक्स्ट वीडियो से एक्सरसाइज फोर पॉइंट थ्री के क्वेश्चंस को लेना स्टार्ट करेंगे।